Welcome back friends to the capsule number 9 mineral laws amendment act 2020। तो सर ये बहुत इंपॉर्टेंट एक्ट है क्योंकि सर ऑर्डिनेंस कब आया था? जनवरी में, बिल को लाया गया मार्च 2020 में और ये अब बन चुका है एक्ट। तो सर ये इस प्री और इस मेंस दोनों पर्सपेक्टिव से बहुत इंपॉर्टेंट है। तो आज हम इसको पूरा कॉम्प्रिहेंसिवली कवर करेंगे कि सर इसके की प्रोविजंस क्या हैं, इसके क्या Benefits हैं, क्या इशू है इस एक्ट के साथ और क्या way forward होना चाहिए। तो सर आज हम पूरा इसको कॉम्प्रिहेंसिवली कवर करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं mineral laws amendment act 2020। Sir recently government came with the mineral laws amendment act 2020। उसमें इन्होंने किस चीज़ को अमेंड किया? दो एक्ट को। पहला act mines and minerals development and regulation act 1957, इसको इन्होंने अमेंड किया, और दूसरा coal mines special provision act 2015, इसको इन्होंने अमेंड किया। सर ये एक्ट क्या है? देखिए mines and minerals development and regulation act 1957 ये एक अम्ब्रेला एक्ट है जो पूरे माइनिंग सेक्टर को, होल माइनिंग सेक्टर, पूरे माइनिंग सेक्टर को रेगुलेट करता है। सर रेगुलेटर तो आप जानते होंगे, फैन का रेगुलेटर जो स्पीड को कंट्रोल करता है, ऐसे ही ये लॉ पूरे माइनिंग सेक्टर को रेगुलेट करता है, कंट्रोल करता है। और सर दूसरा coal mines special provision act 2015, ये कोल के auction एंड एलोकेशन में हेल्प करता है। ठीक है सर। सर ये auction और एलोकेशन क्या है? auction मतलब किसी भी चीज़ की बोली लगाना, और बोली लगाने में जो जीत जाएगा उसको वो चीज़ एलोकेट कर दी जाएगी। तो कोई भी कॉल, कोल का ब्लॉक है उसमें क्या होगा, पहले auction होगा फिर उसका एलोकेशन होगा। वो किससे रेगुलेट होता है? Coal mines special provision act 2015। और इसके एलोकेशन सुप्रीम कोर्ट ने 2014 में खारिज कर दिए थे, कैंसिल कर दिए थे। ठीक है सर, तो ये बैकग्राउंड है। आइए इस बैकग्राउंड में mineral laws amendment act 2020 को समझते हैं। इन दो लॉज को उसने अमेंड किया है, तो समझते हैं कि की प्रोविजंस क्या हैं इस एक्ट के। ठीक है सर, तो अमेंडमेंट हुआ है तो पहले कुछ और रहा होगा, अब कुछ और आ गया है, तो दोनों को कोरिलेट करके समझेंगे। Composite licence for prospecting and mining. तो सर पहले प्रोस्पेक्टिंग एंड माइनिंग समझते हैं। मान लीजिए सर ये आपके पास फील्ड है 100 किलोमीटर स्क्वायर की। सर ये आपको फील्ड दी गई 100 किलोमीटर स्क्वायर की, इसमें आप क्या करेंगे, एक्सप्लोर करेंगे। इसमें आप क्या करेंगे, मिनरल्स को लोकेट करेंगे और फिर मिनरल्स को फाइंड करेंगे। ये खोजने की प्रक्रिया है, इसको बोलते हैं प्रोस्पेक्टिंग। सर सर्च करना कि इस फील्ड में, पूरी फील्ड में मिनरल्स का डिपॉजिट है कहां पे, मिनरल्स का भंडार उपस्थित कहां पर है। मान लीजिए यहां पर उपस्थित है, उनको मिल गया। प्रोस्पेक्टिंग से क्या मिल जाएगा आपको कि मिनरल्स कहां पर हैं। फिर आप उन मिनरल्स को क्या करोगे, निकालोगे, तो एक्सट्रैक्ट करोगे। इस एक्सट्रैक्शन को क्या बोलते हैं, माइनिंग।
समझ गए sir? Prospecting and mining. Prospecting मतलब खोजना, माइनिंग मतलब एक्सट्रैक्ट करना। ठीक है सर। तो दो लाइसेंस होते थे पहले, एक प्रोस्पेक्टिंग करने के लिए लाइसेंस और दूसरा माइनिंग करने के लिए लाइसेंस। ठीक है सर। तो उससे प्रॉब्लम क्या होती थी सर कि जब प्रोस्पेक्टिंग करते थे लोग 100 किलोमीटर स्क्वायर का, इसमें इस फील्ड में हमको मिनरल्स को ढूंढना है, तो उनको अपनी टेक्नोलॉजी लगानी पड़ती थी, रिसर्च करना पड़ता था, इन्वेस्टमेंट करना पड़ता था, बहुत ढेर सारा मनी और रिस्क लेना पड़ता था कि मिलेगा कि नहीं मिलेगा, मिल गया तो अच्छी बात। सर मिलने के बाद मान लीजिए यहाँ पर मिल गया तो prospecting licence से आपने खोज निकाला, अब आपको mining लाइसेंस चाहिए होता था इससे मिनरल को एक्सट्रैक्ट करने के लिए। तो सर अब माइनिंग के लिए बीडिंग हुई, लेकिन आप उसमें हार गए मान लीजिए, तो ये माइनिंग कोई और करेगा, यानी खोजा आपने और माइनिंग कोई और कर रहा है, मतलब घी निकाला आपने और रोटियों में चुपड़ कर कोई और खा रहा है। सर ये पेन का कारण बन गया जो प्रोस्पेक्टिंग करते थे कि हमने इतना टेक्नोलॉजी, इतना इन्वेस्टमेंट किया और हमको क्या मिला। तो सर इसीलिए लोगों को इंसेंटिव नहीं मिलता था कि इस काम के लिए वो जा पाए, प्रोस्पेक्टिंग कर पाए, वो खोज पाए कि हमारा नेचुरल रिसोर्स है कहां पर। तो जब नेचुरल रिसोर्स का पता ही नहीं होगा तो हम एक्सट्रैक्ट कैसे करेंगे। ठीक है सर। तो गवर्नमेंट ने क्या किया, प्रोस्पेक्टिंग और माइनिंग दोनों पर्पस के लिए एक ही लाइसेंस ले आया, composite licence for prospecting and mining. यानी जिसके पास ये एक लाइसेंस होगा वो दोनों काम कर सकेगा, यानी जो खोजेगा, प्रोस्पेक्टिंग करेगा, वही माइनिंग कर पाएगा। तो लोगों को अब इंसेंटिव मिलेगा कि अपना रिसर्च और इन्वेस्टमेंट करे खोजने में, ताकि वो वहां से मिनरल को एक्सट्रैक्ट करके अपना प्रॉफिट भी ले ले। ठीक है सर, बहुत बढ़िया। Second, removal of restriction on end use of coal. तो भैया समझिए इस चीज को। <clears throat> तो सर क्या हुआ कि जब आपने कोल एक्सट्रैक्ट किया तो पहले क्या होता था कि ये किसी एक फैक्ट्री के लिए बनता था, मान लीजिए सीमेंट के लिए, इलेक्ट्रिसिटी के लिए, इन पावर प्लांट्स या किसी इन प्लांट्स में इस कोल को भेज देते थे, ये पहले से तय हो जाता था। तो सर आपने कोल निकाला और आपके पास ये ऑटोनॉमी नहीं है कि आप इस कोल को कैसे यूज कर सकें, तो सर ये प्रॉब्लमेटिक है। तो अब क्या किया गया कि आपका अगर आपका खुद का प्लांट है तो आप वहां पे भी भेज सकते हैं या किसी भी प्लांट में आप भेज सकते हैं, पहली बात तो ये। एंड दूसरा, आप कमर्शियल सेल कर सकते हैं, कमर्शियल सेल कर सकते हैं ओपन मार्केट में, यानी आप ओपन मार्केट में इस कोल को बेच सकते हैं या इस मिनरल को बेच सकते हैं। ठीक है सर। तो अब क्या हुआ है कि रिस्ट्रिक्शन को रिमूव कर दिया गया, एंड यूज ऑफ कोल, कि कोल का आखिर में यूज कैसे होगा, आप बेच भी सकते हैं, किसी प्लांट में भी दे सकते हैं। ठीक है sir.
Third, eligibility criteria for auction of coal and lignite blocks. तो सर पहले क्या होता था कि आपको एक्सपर्टीज होनी चाहिए इस चीज़ में, माइनिंग में, प्रोस्पेक्टिंग में एक्सपर्टीज होनी चाहिए, तब आप auction के लिए, बिडिंग प्रोसेस के लिए, बिडिंग मतलब 1001, 1002, 1003 सोल्ड, <laughs> तो बिडिंग प्रोसेस के लिए आपको auction में बैठने के लिए भी एक्सपर्टीज होनी चाहिए थी। लेकिन सर अब इन्होंने क्या किया है कि अगर आपके पास एक्सपर्टीज नहीं है तो कोई बात नहीं सर, आपके पास एक्सपर्टीज नहीं है कोई बात नहीं, पर आप फाइनेंशियली स्ट्रांग हैं तो ओके, आप auction पे बैठ सकते हैं, पार्टिसिपेट कर सकते हैं, पहला नंबर। दूसरे कौन लोग सर, अगर आपके पास किसी और मिनरल में एक्सपर्टीज है तो भी आप पार्टिसिपेट कर सकते हैं। और तीसरी चीज उन्होंने क्या की कि अगर आपको किसी और मिनरल में एक्सपर्टीज है किसी और कंट्री में तो भी आप पार्टिसिपेट कर सकते हैं auction में। ठीक है सर, तो इन्होंने एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया को ब्रॉड कर दिया। ठीक है सर, तो इन्होंने अच्छा काम किया। चौथा, reallocation after termination of the allocation. तो मान लीजिए किसी ए पर्सन को एलोकेट हुआ है 5 साल के लिए और 5 साल जब खत्म हो गए तो किसी बी पर्सन को एलोकेट किया गया auction के थ्रू। अब ए का टर्म पीरियड खत्म हुआ और बी को auction करके एलोकेशन किया गया, इसके बीच में एक टाइम फ्रेम होगा, वो टाइम गैप होगा। सर उस टाइम गैप को भी इन्होंने फिल कर दिया। उन्होंने कहा कि जो ये टाइम गैप होगा इसके पीरियड में हम क्या करेंगे, हम किसी को भी ये कस्टोडियन बना देंगे पूरे मिनरल्स mines का, जो उसको मैनेज करेगा। यानी अगर कोल ब्लॉक है ए नंबर का, ये कोल ब्लॉक ए है, तो इसको क्या करेंगे हम, कस्टोडियन, किसी को कस्टोडियन इसका बना देंगे, वो इसको मैनेज करता रहेगा, यानी कोल का प्रोडक्शन होता रहेगा, किसी भी मिनरल का एक्सट्रैक्शन होता रहेगा, तो सर गैप नहीं आएगा कोल के प्रोडक्शन में। तो इन्होंने ये बात अच्छी की कि reallocation after the termination of the allocation, ठीक है सर, एंड एलोकेशन के बीच में जो टाइम होगा उसका कस्टोडियन किसी को बना देंगे ताकि वो मैनेज करता रहे। ठीक है sir. Advance auction for advance action for auction. Sir मान लीजिए आपको ये कोल ब्लॉक या कोल फील्ड दी गई, आप एक्सट्रैक्ट कर रहे हैं 5 साल के लिए। सर 5 साल आपके खत्म हो रहे हैं, इससे पहले ही स्टेट गवर्नमेंट क्या करेगी, एडवांस में एक्शन ले लेगी। स्टेट गवर्नमेंट आपके टेन्योर के खत्म होने से पहले ही auction के लिए, बिडिंग प्रोसेस के लिए लोगों को बुलाएगी और किसी और को एलोकेट कर देगी ताकि आपका टर्म पीरियड जैसे खत्म हो उसका टाइम पीरियड शुरू हो जाए, यानी उन दो टाइम पीरियड में गैप ना आए। यानी अगर 5 साल में आपका टाइम, टाइम पीरियड खत्म हो गया तो 5 साल में तुरंत ही वो सेकंड बंदे को एलोकेट हो जाए और वो जो टाइम गैप होता था वो गैप ना रहे, ताकि प्रोडक्शन में कोई कमी ना आए और एक्सट्रैक्शन होता रहे, डिले ना हो।
एडवांस में एक्शन ले लेंगे एलोकेशन के लिए, auction करने के लिए। Next, transfer of statutory clearance to the new bidders. Sir कैसे? जैसे कि ये पर्सन है जिसके पास एलोकेशन अप्रूवल्स हैं, डिफरेंट टाइप्स के अप्रूवल्स इसको मिल चुके हैं, इसके पास डिफरेंट टाइप के क्लियरेंसेस हैं जो इसको मिल चुके हैं। तो सर क्या होगा, जब आपने किसी बी पर्सन को इसके टाइम पीरियड खत्म होने के बाद, ए के खत्म होने के बाद बी को एलोकेट किया, तो हम ये सारे जो अप्रूवल्स क्लियरेंसेस ए के पास हैं वो बी को एक्सटेंड कर देंगे दो साल के लिए, और बी से कहेंगे कि आप दो साल के भीतर अपने अप्रूवल को रीन्यू करवा लीजिए। कहने का मतलब सर कि बी को इस काम के लिए अलग से टाइम पीरियड नहीं देना पड़ेगा, यानी अलग से एलोकेशन, अप्रूवल, क्लियरेंसेस नहीं लेने पड़ेंगे, ताकि कोल का प्रोडक्शन में या किसी भी मिनरल के एक्सट्रैक्शन में देरी ना हो सके। आपको दो साल के लिए ये सब, सब जितने भी स्टैट्यूटरी क्लियरेंसेस है सब आपको मिल जाएंगे। ठीक है सर, तो अगर आपको सारे क्लियरेंसेस मिल जाएंगे तब आपको दो साल का टाइम मिलेगा और दो साल में आप सारे क्लियरेंसेस आप ले लीजिए और कोल का प्रोडक्शन या किसी भी मिनरल का एक्सट्रैक्शन चालू रखिए। ठीक है सर, तो transfer of statutory clearance to the new bidders for the period of two years. ठीक है सर, नेक्स्ट <clears throat> सर ये इंपॉर्टेंट है, prior approval of the central government is not required in granting of reconsignance per permit, prospecting licence और mining lease in respect of minerals in certain cases. तो सर कुछ केसेस में सेंट्रल गवर्नमेंट का प्रायर अप्रूवल नहीं चाहिए prospecting licence, mining lease के लिए, इन सब के लिए सेंट्रल गवर्नमेंट का प्रायर अप्रूवल नहीं चाहिए। सर कौन से केसेस है? अगर सेंट्रल गवर्नमेंट ने खुद ये एलोकेशन ऑर्डर इशू किया है तो फिर नहीं चाहिए उसका prior approval, and allocation order issued by the central government itself. और सर दूसरा केस, अगर किसी एरिया का रिजर्वेशन किया उन्होंने और इस रिजर्वेशन को स्टेट गवर्नमेंट या सेंट्रल गवर्नमेंट ने नोटिफिकेशन के द्वारा जारी किया है, इसके लिए अब सेंट्रल गवर्नमेंट का प्रायर अप्रूवल नहीं चाहिए अगर इसमें किसी को prospecting licence देना हो या mining lease देना हो। समझ रहे हैं सर? तो कहने का मतलब भैया dry, prospecting licence, mining licence ये सब तो चाहिए, लेकिन सेंट्रल गवर्नमेंट का प्रायर अप्रूवल नहीं चाहिए। समझ रहे हैं अंतर? ठीक है सर, तो ये इस एक्ट के की प्रोविजंस हैं। ठीक है सर, अब आइए समझते हैं इस एक्ट के बेनिफिट क्या है। तो सर जो आपके प्रोविजन समझे हैं आपने, उन्हीं से बेनिफिट समझ में आएंगे आपको। देखिए, broadening of playing field. Sir कैसे ब्रॉडनिंग? भैया अब आप जिनके पास एक्सपर्टीज नहीं है उनको भी आपने क्या कर लिया, पर वो फाइनेंशियली, फाइनेंशियली स्ट्रांग है तो उनको भी आपने auction की प्रक्रिया में शामिल कर लिया, वो भी पार्टिसिपेट कर सकते हैं। किसी ने, किसी के पास डिफरेंट मिनरल्स के एक्सट्रैक्शन में एक्सपर्टीज है, उसको भी आपने इन्वॉल्व कर लिया। भैया किसी और कंट्री में अगर उसको एक्सपर्टीज है किसी और मिनरल में तो उसको भी इंक्लूड कर लिया। तो आपने क्या किया, auction प्रोसेस में कई प्लेयर्स को बढ़ा दिया।
इसलिए आपने प्लेइंग फील्ड को क्या कर दिया, ब्रॉड कर दिया। ठीक है sir, broadening of playing field. Second, decrease in the coal imports. Sir अभी कुछ सालों में कोल का इंपोर्ट भारत बहुत करने लगा है, इससे हमारा इंपोर्ट बिल बढ़ता जा रहा है। तो अब कोल का तो यूज करना ही पड़ेगा। क्यों सर? क्योंकि हर घर बिजली पहुंचानी है और बिजली कोल से आएगी, क्योंकि कोल सबसे चीप माध्यम है बिजली प्रोड्यूस करने का, इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करने का। तो सर कोल की तो ज़रूरत पड़ेगी, तो अगर बाहर से नहीं मंगाएंगे तो घर से उत्पादन करना पड़ेगा, घर से प्रोड्यूस करना पड़ेगा। तो यही करना चाह रहे हैं, तो हम घर से प्रोड्यूस करना चाह रहे हैं, इसलिए इन सबको ईज दे रहे हैं कि आइए प्रोस्पेक्टिंग कम लाइसेंस लीजिए, प्रोस्पेक्टिंग कम mining लाइसेंस लीजिए, आप प्रोस्पेक्टिंग कीजिए और माइनिंग भी आप ही कीजिए। तो ऐसी सुविधाएं उनको दे रहे हैं ताकि इन्वेस्टमेंट इंक्रीज हो सके, ताकि घर में प्रोडक्शन इंक्रीज कर सकें और बाहर से कोल का इंपोर्ट कम कर सकें, ताकि हमारा करंट अकाउंट डेफिसिट भैया सही रूप में सही से आ जाए, क्योंकि ये बढ़ता चला जा रहा है। ठीक है सर, तो decrease in the coal imports. Third, efficient process of allocation. इसका मतलब ये हुआ सर कि अब आपको प्रोस्पेक्टिंग और माइनिंग के लिए एक ही लाइसेंस चाहिए, तो सर ये एलोकेशन में एफिशिएंसी नहीं आ गई, यानी जो आदमी प्रोस्पेक्टिंग करेगा वही माइनिंग कर सकेगा, तो लोगों को ये इंसेंटिवाइज करेगा, तो ये इस एक्ट का बेनिफिट हो गया, efficient process for of allocation. Next, smoother transition. तो सर स्टेट गवर्नमेंट क्या करेगी, आपका टेन्योर खत्म होने से पहले ही आपको क्या करेगी, उस, उस माइन, उस ब्लॉक का क्या करेगी, auction करवा देगी, तो उसका रीएलोकेशन कर देगी किसी और को, तो पाँच साल खत्म होती ही कोई और आ जाएगा तुरंत, तो गैप नहीं आएगा, तो स्मूथर ट्रांजिशन। और जो पहले वाले के पास क्लियरेंसेस हैं, कुछ पहले वाले के पास जो अप्रूवल है वो अगले वाले के लिए दो साल के लिए उसको एक्सटेंड कर देंगे। तो सर स्मूदर ट्रांजिशन होगा पर्सन वन और पर्सन टू जो उस कोल ब्लॉक को लेगा, जिसको एलोकेट किया जाएगा, दोबारा री एलोकेट किया जाएगा। ठीक है sir, smoother transition. Next, attracting invest, investment. तो सर हंड्रेड परसेंट एफडीआई अलाउ कर दिए हमने, और हमने क्या कहा है कि दूसरी कंट्री में अगर किसी को किसी भी मिनरल फील्ड में एक्सपर्टीज हो तो वो इंडिया में auction में क्या कर सकता है, एक्शन में पार्टिसि-, auction में पार्टिसिपेट कर सकता है। तो सर हम क्या कर रहे हैं, जाहिर सी बात है हम अपने इन्वेस्टमेंट क्या कर रहे हैं, इंक्रीज कर रहे हैं, एफडीआई को बुला रहे हैं देश में, तो attracting investment. And last, promoting ease of doing business. तो सर इतना सब हम कर क्यों रहे हैं, ताकि हमारा यहाँ पे कोल में बिजनेस करने में क्या हो जाए, ईज हो जाए। तभी तो हम क्या दे रहे हैं sir, prospecting cum mining licence, removal of end use of coal. तो ये सब हम इसीलिए कर रहे हैं सर, ताकि ईज ऑफ डूइंग बिजनेस में क्या हो सके, उसको हम प्रमोट कर सकें। लेकिन सर इसके साथ इश्यूज क्या हैं इस लॉ के साथ? सर जो Benefits हैं उसी में थोड़े बहुत दिक्कतें भी हैं। जैसे कि सर हमने क्या किया, एक्सपर्टीज नहीं मांगी, लेकिन सर ये माइनिंग सेक्टर ऐसा सेक्टर है जहां पर एक्सपर्टीज तो आपको होनी चाहिए।
तो अब आपने एक्सपर्टीज वाला क्लॉज हटा दिया कि अगर आपके पास एक्सपर्टीज नहीं है, केवल आप फाइनेंशियली स्ट्रांग है तो आप पार्टिसिपेट कर सकते हैं auction में। तो आपने यहाँ पे एक्सपर्टीज का क्लॉज आपको हटाना नहीं चाहिए था, क्योंकि माइनिंग सेक्टर रिक्वायर्स एक्सपर्टीज। तो पहला इशू ये है कि dilution of the eligibility criteria. Second, natural resources can be misused. Sir आपने 100% एफडीआई कर दी है और आपने कहा है कि एंड यूज ऑफ कोल आप कमर्शियल सेल के पर्पज से भी यूज कर सकते हैं सर, तो क्या होगा, मे बी कि ये नेचुरल रिसोर्सेज का मिसयूज करे फॉरेन प्लेयर्स, हो सकता है। तो सेकंड इशू इसके साथ ये। Third, could be detrimental for the environment. Sir not could be, it will be detrimental for the environment. Sir अगर आप कोल का इंपोर्ट नहीं करेंगे और कोल का प्रोडक्शन इंडिया में बढ़ाएंगे तो भी तो कोल का ही यूज करेंगे इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करने के लिए। तो कोल अगर इलेक्ट्रिसिटी को प्रोड्यूस करेगा तो कोल पॉल्यूशन भी तो जनरेट करेगा, जो एनवायरनमेंट की क्वालिटी में डिग्रेडेशन ला देगा, एनवायरनमेंट की क्वालिटी खराब कर देगा। तो सर इसलिए ये डेट्रीमेंटल हो सकता है एनवायरनमेंट के लिए, ये बिल्कुल हो सकता है। And last, future of the Coal India Limited is in doubt. Sir of course is in doubt. क्यों सर? क्योंकि आपने प्राइवेट प्लेयर का स्कोप इतना बढ़ा दिया है और coal india लिमिटेड की मोनोपोली ही खत्म कर दी अब। तो सर जो गवर्नमेंट का स्ट्रेटेजिक एसेट है, important asset coal mining field, तो सर उसको भी आपने डाउट में ला दिया है। तो सर ये प्रॉब्लमेटिक हो सकता है। Future of Coal India Limited may be in, may be in the doubt. तो सर way forward क्या होना चाहिए? तो हम क्या लिख सकते हैं way forward क्या होना चाहिए? सर हमने माना कि हमको अपना इंपोर्ट का बिल कम करना है, कोल का इंपोर्ट कम करना है और हमें अपना डोमेस्टिक प्रोडक्शन बढ़ाना है, पर सर हम ये करते हुए कभी ये ना भूल जाएं कि हमें कोल का यूसेज कम करना है, हमें कोल का यूसेज नहीं बढ़ाना है, हमें रिन्यूएबल एनर्जी के सोर्स को बढ़ाना है, नॉन रिन्यूएबल एनर्जी के सोर्सेज को प्रमोट नहीं करना है क्योंकि वो एनवायरनमेंट फ्रेंडली नहीं है। तो सर हम कोल का प्रोडक्शन, डोमेस्टिक प्रोडक्शन इंक्रीज ज़रूर करें, पर ये ध्यान में रखें कि हमको कोल का ओवरऑल यूसेज जो है वो कम करना है। और सर दूसरी चीज़ ये करें कि जो कंपनियां आ रही हैं auction के लिए उनको इवेलुएट करें कि भैया एक्सपर्टीज नहीं है लेकिन थोड़ा सा इवेलुएशन प्रोसेस तो होना चाहिए ना उन कंपनीज को चेक करने के लिए कि वो सही ढंग से काम कर पाएंगी कि नहीं कर पाएंगी। ठीक है sir. And sir last, last आप way forward क्या लिख सकते हैं कि coal use and production should be gradually decreased. Coal का यूज और प्रोडक्शन को धीरे धीरे डिक्रीज करना चाहिए और एक दिन खत्म ही कर देना चाहिए और हमें किसमें निर्भर हो जाना चाहिए, रिन्यूएबल एनर्जी के सोर्स में हमको निर्भर होना चाहिए, उनके परसेंटेज को बढ़ाना चाहिए। तो नॉन रिन्यूएबल एनर्जी का परसेंटेज कम करना चाहिए और रिन्यूएबल का बढ़ाना चाहिए और हमें ग्रीनर ग्रोथ की तरफ बढ़ना चाहिए, सस्टेनेबल एंड ग्रीनर ग्रोथ। तो सर हमारा सस्टेनेबल गोल नंबर 7 देखिए, अफोर्डेबल एंड क्लीन एनर्जी, इसकी तरफ हमें बढ़ना चाहिए और हमें अपने सस्टेनेबल गोल को प्राप्त करना चाहिए। तो ये way forward हम लिख सकते हैं। ठीक है सर।
तो मैंने आज आपको पूरा कॉम्प्रिहेंसिवली बताया है कि mineral laws amendment act के की प्रोविजंस क्या हैं, इस एक्ट के Benefits क्या हैं, इश्यूज क्या हैं और way forward conclusion क्या होना चाहिए। पूरा आंसर राइटिंग फॉर्मेट में मैंने आपको समझाया है। तो आपको ये कॉम्प्रिहेंसिव सेशन कैसा लगा ये कमेंट बॉक्स में बताइएगा, और अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कीजिएगा। और ये मेरा चैनल है hope Tushant Yadav, and I always hope कि अगर आपको वीडियोस अच्छी लग रही हैं, कंटेंट अच्छा लग रहा है, तो आप चैनल को सब्सक्राइब करेंगे। ये मेरा TELEGRAM LINK है जहां पर मैं इन पीडीएफ्स को अपलोड करता हूं, आप डाउनलोड कर लीजिएगा। आपको कॉम्प्रिहेंसिवली एक ही जगह पर पूरा अमेंडमेंट एक्ट पीडीएफ के रूप में मिल जाएगा। ठीक है सर, तो आज के लिए इतना ही। Thank you, जय हिंद।